Good morning my lovely students, how are you? I hope you are fine and doing your studies also. Today we are going to do revision of numbers. कौन से दो numbers मैंने करवाय थे आपको? 1 and 4. आज हम उसका वापस से revision करेंगे. चलो. So my dear students, today we are going to do revision. कौन से नंबर का? 1 and 4. Standing line. उपर से नीचे. 1. इसको standing line भी बोलते हैं? बेटा, 1 भी बोलते हैं. उपर से नीचे. 1. 1. उपर से नीचे. 1. From top to bottom. 1. Now the next number is 4. इसमें क्या करना हैं बच्चा? बताओ तो. आपने किया है ना यह number? Standing line. Sleeping line. One more standing line. This becomes 4. Standing line. Sleeping line. One more standing line. Standing line. Sleeping line. One more standing line. Standing line. Sleeping line. One more standing line. क्या हुआ ये बच्चा, 4 अभी तो आपको आ गए होएंगे न बच्चा ये दोनों नमबर्स, 1 और 4 बहुत इजी है देखो मैं आपने कितना क्लियर लिखा है आप भी ऐसे अच्छे से लिखोगे आपको याँ पे ट्रेस करना है और ये भी बच्चा कंप्लीट करना है अब ये एक रस्ता बना हुआ है बच्चा आपको इसके ओपर ट्रेस करना है स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, अगेन स्टैंडिंग लाइन ट्रेस ओवर दर नमबर 4 विद्यों फिंगर आपको यहाँ पे भी ट्रेस करना है और यहाँ पे भी बच्चा ये कंप्लीट करना है शाल वी स्टार्ट बच्चा? चलो 4 स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन बच्चा एक लाइन मैं आप करूँगी बाकी आप पूरा complete करोगे Standing line, sleeping line, standing line Now children you have to complete the rest of the four But बच्चा वैसे ये four proper four है But आप ये वाला four भी इसमें कर सकते हैं But this is the proper four जो मैंने यहां लिखा है Standing line, sleeping line, standing line Till then stay safe, stay happy, God bless you